हे फ्रेंड्स, आप रेस्टोरेंट में जाते हैं ना तो जब ये हरी चटनी खाते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है और सबको ही बहुत पसंद होती है ये। आ, हमारे जो भी स्टार्टर्स होते हैं या हमारी chaat, समोसे, टिक्की जो भी होते हैं उन सबके साथ हमें ये चटनी बहुत पसंद आती है। तो चलिए आज बनाते हैं हम ये अच्छी सी चटनी। तो फ्रेंड्स, हरी चटनी बनाने के लिए हमने सबसे पहले ये हरा धनिया लिया है, ये धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है। और इस धनिए की हम देखिए दोस्तों ये डंठल हम लेंगे साथ में, क्योंकि फ्लेवर जो असली होता है ना वो इसी में होता है, तो इसको हमने लेना है। मैंने ये एक कप हरा धनिया ले लिया है, इसको हम मिक्सी में डाल लेते हैं। और जितना हरा धनिया आप लेंगे उसका आधा हम लेंगे पुदीना पत्ती। ये भी हमने धो के अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। ये देखिए इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है चटनी में, इसलिए थोड़ा पुदीना लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच हमने कच्चा ज़ीरा लिया है, ये डालेंगे। आधा चम्मच सफ़ेद नमक लेंगे, आधा चम्मच हम लेंगे काला नमक। मैंने तीन चार हरी मिर्ची काट ली हैं, आप ये ज़्यादा और कम भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, आप तीखा खाते हैं या थोड़ा कम तीखा खाते हैं। मैंने एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है, उसको मैंने काट लिया है। और दोस्तों हम लेंगे थोड़ी सी मूंगफली। मूंगफली डालने से बहुत ही अच्छी चटनी बनेगी, देखिएगा इसका स्वाद ही बिल्कुल बदल जाएगा। और अब हम लेते हैं, मैंने ये देखिए तीन चार चम्मच जो है वो दही लिया है। दही आप थोड़ा गाढ़ा लीजिएगा, नहीं तो चटनी पतली हो जाएगी। दही डालने से इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है और इसका जो हरी चटनी होती है ये बनाने पर थोड़ी काली सी पड़ जाती है हरे धनिए की, तो इसलिए दही डालने से इसका कलर चेंज नहीं होता है और बहुत ही टेस्टी बिल्कुल restaurant style चटनी बनती है। और आधा ले लेते हैं हम नींबू, आप चाहें तो एक नींबू भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो चलिए अब हम इसको मिक्सी में पीस लेते हैं। अच्छी चटनी बनी है बिल्कुल ही रेस्टोरेंट जैसी। इसको हम निकाल लेते हैं अपने बाउल में। और ये देखिए कितनी अच्छी चटनी बनी है। और इसको आप इंजॉय कर सकते हैं अपने पराठों के साथ स्टफ़ और समोसे के साथ, टिक्की के साथ, chaat के साथ, जिसके साथ भी आप पसंद करें उसके साथ लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको एंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।